बॉलिवुट की मोस्ट पॉपुलर कपल्स में से एक किने जाते हैं प्रेंक का चोपड़ा और निक्चोनस ये प्यारा सा कपल हमेशा ही सुर्खियों में बना रहता है पर अक्सर एक दूसरे के साथ बेहत प्यारा बॉर्ण शेर करते हुए नजर आते हैं प्रेंका और निक्च शादी के बाद लगातार अपने खूपसुरत रिस्ते को लेकर लाइम लाइट पर टोरते रहते हैं तो वहीं शादी से पहले भी अपनी लव स्टोरी के चलते चर्चा में रहा करते थे ऐसे में अगर बात की जाए इस खूपसुरत से जोड़े के बारे में तो आखिरकार एक दूसरे के साथ किस तरीके से रिस्ता निभाते हुए नजर आ रहे हैं दोनों के बीच जगड़े होते हैं या फिर नहीं इस बात था खुलासा खुद प्रेंका ने अपने एक इंटर्व्यू के दौरान किया था और आखिरकार जगड़ा होने पर किस तरीके से एक दूसरे के साथ बरताफ करते हैं इस बात का भी खुलासा करती हुई नजर आई दरसल जानकरी के आपको बता दें कि प्रेंका ने अपने एक पिखत पुराने इंटर्व्यू में बताया था कि किस तरीके से प्रेंका अपने पती निक जोनस के गुस्से को जेलती हैं और निक जोनस उनके साथ कैसा वरताफ करते हैं प्रेंका ने अपने एक इंट्रीव में बताया कि हर नॉर्मल कपल की तरह उनके और निक के बीच भी जगड़े होते हैं, बहस होती हैं और साथ ही साथ एक गुसरे पर गुस्ता जाहिर करते हुए भी नजर आते हैं उन्होंने बताया कि जब किसी बात पर पहस होती है और उन्हें गुस्ता आने लगता है तो निक हमेशा एक ही तरीका अपनाते हैं प्रेंका कहते हुई नजर आई कि मैं जब बहस करने लगती हूँ तो निक मुझे पकड़ कर मेरा चहरा दिवार की तरब घुमा देते हैं और कहते हैं कि अब इससे बात करो जब तुम्हें लगे कि अब हम मिलकर बात कर सकते हैं तब मैं तुम्हारा चहरा फिर अपनी और घुमा लूँगा और इस तरीके से निक जोनर्स प्रेंगा के गुस्ते को शांत करते हैं ये प्यारा सा कपल हमेशा ही लाइम लाइट में बना रहता है हाल ही में प्रेंगा चोप्रा चाची बन चुकी है जी हां प्रेंगा चोप्रा की जेठा ने सोफी टर्नर ने एक बेटी को जन दिया है और निक और प्रेंगा लगाधार इस प्यारी सी बच्ची पर प्याल लु कर दो कर दो कर दो